छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं, आम सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी खबर अपडेट निकल कर आया है कि छत्तीसगढ़ में जो है cg crpf बस्तर बटालियन के 400 पदों पर जो है आप लोगों के लिए सबसे बड़ी भर्ती और सीधी भर्ती निकली है। आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि cg crpf बस्तर बटालियन के 400 पोस्ट जो निकला है ये आपका जो है डायरेक्ट भर्ती है और इसके लिए जो है आपका भर्ती विज्ञापन भी जारी हो चुका है। आपको बताऊंगा कि 400 पदों के अलावा आपका एग्ज़ाम जो है कब होगा, कब से जो है आप एग्ज़ाम्स के लिए फॉर्म फिलअप करना जो है शुरू होगा और cg crpf के बस्तर बटालियन के 400 पदों के लिए आपका जो है एग्ज़ाम्स कब होगा, किस तरह से आपको जो है पढ़ाई करना है, कौन-कौन से बुक्स आपको जो है एग्ज़ाम के प्रिपरेशन करना है। और एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि जितने भी पुलिस विभाग में होते हैं, चाहे वो आपका cg crpf हो, चाहे एसआई हो, प्लाटून कमांडर का भी रिसेंट निकला हो, जेल प्रहरी हो, ट्रैफिक पुलिस हो, इन सभी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ होता है तो वो होता है आपका फिजिकल। आपको सबसे ज़्यादा फोकस और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण है आपका जो है फिजिकल एग्ज़ाम्स। यदि आप फिजिकल में जो है नाप जोख होता है, फिजिकल मेज़रमेंट, और फिजिकल में आपका जो है दौड़ होता है, लंबी कूद, ऊंची कूद होता है, 100 मीटर दौड़, 800 मीटर दौड़, इस तरह से जो आपके होता है फिजिकल एक्टिविटी। तो इसमें सबसे ज़्यादा आपको अंक लाना है। यदि आप फिजिकल एग्ज़ाम्स में अच्छे से अंक लाएंगे, उसके बाद थ्योरी में या रिटन एग्ज़ाम्स में फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और आपको एक और इम्पोर्टेंट जानकारी देना चाहता हूँ कि यदि आप फिजिकल एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई नहीं कर पाते, यदि आपका सिलेक्शन नहीं होता फिजिकल एग्ज़ाम से, आप जो है डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, आपका अच्छे से नंबर नहीं आता, तो आपको जो है रिटर्न एग्ज़ाम्स नहीं दिया जाएगा। आप रिटर्न एग्ज़ाम्स देने के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, आप जो है नॉट एलिजिबल हो जाएंगे। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको सबसे ज़्यादा फोकस जो है फिजिकल एग्ज़ाम्स में देना है। जितना ज़्यादा हो सके अपना एफर्ट, अपना 100% दीजिए, ताकि आप जो है cg crpf बस्तर बटालियन के 400 पदों के जो भर्ती निकला उस एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर सके, क्योंकि आपको फिज़िकल एग्ज़ाम्स ही महत्वपूर्ण है अगली सीढ़ी में जाने के लिए। तो इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा शैक्षणिक योग्यता के बारे में, सभी चीज़ों के बारे में, आयु सीमा क्या है और सैलरी आपको जो है कितना मिलेगा। तो आपको बताना चाहता हूँ कि इस समय जो है छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज देखने को मिल रहा है। अभी cg crpf के 400 पदों पर बस्तर बटालियन का होगा। ठीक इसी प्रकार छत्तीसगढ़ में पहले टीचर के 10,000 वैकेंसीज था, अब ये 10,000 वैकेंसीज बढ़कर आपका जो है 12,000 वैकेंसीज हो गए। तो 12,000 शिक्षक के पदों पर जो है भर्ती अब होना है। ठीक इसी प्रकार एडीओ के 415 पदों पर भर्ती होना है और ट्रैफिक पुलिस के 2000 पदों पर, जेल प्रहरी के भी 2000 पदों पर। तो इस तरह से आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा जॉब वैकेंसीज देखने को मिल रहा है। तो आपको एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करना है जिससे आपका सिलेक्शन जो है हो जाए। और छत्तीसगढ़ में बस्तर बटालियन का एग्ज़ाम जो है कब होगा, तो आपको बताना चाहता हूँ कि इसका एग्ज़ाम जो है आपका अगले साल होगा, 2023 में होगा, आ, मार्च अप्रैल में जो है इसका एग्ज़ाम जो है होगा और इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन नवंबर दिसंबर में जो है आपका जारी होगा। तो आप लोगों के पास जो है बहुत ही अच्छा समय है आप लोगों को एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो खाली नोटिफिकेशन के इंतज़ार करते हैं और ये सोच में रहते हैं कि कब नोटिफिकेशन निकले और कब हम उसमें फॉर्म फिलअप कर सकें। लेकिन यही आप लोगों की सबसे बड़ी मिस्टेक और गलती रहता है। आप लोग ये सोचते हैं कि जब एग्ज़ाम्स का डेट आ जाएगा, सभी चीज़ें आ जाएगा, शेड्यूल जारी हो जाएगा, फिर हम एग्ज़ाम्स की तैयारी करेंगे। जब शेड्यूल जारी हो जाता है तो आपकी बेचैनी परेशानी जो है बढ़ जाता है, फिर आप जो है उतने अच्छे से तरीके से आप जो है एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन जो है नहीं कर पाते। इसलिए जो है आपके पास अभी समय है तो अभी आप जो है एग्ज़ाम्स की तैयारी जो है अच्छे से कर सकते हैं, जिससे कि आप लोगों का सिलेक्शन जो है हो जाए और आप एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर सकें। आपको बताना चाहता हूँ कि इस दुनिया में जितने भी लोग मिले सब डिमोटिवेट करने वाले मिले। आप, आपने भी देखा होगा, आपने भी जाना होगा कि इस दुनिया में जितने भी लोग होते हैं सब लोग होते हैं आपको डिमोटिवेट करने वाले, कोई मोटिवेट करने वाला नहीं। इस दुनिया में आपको कोई भी मोटिवेट नहीं कर सकता, बस आप ही खुद को मोटिवेट कर सकते हैं। बस ये सोचिए आप, you can do it, तुम कुछ भी कर सकते हो। Never give up, be limitless. आपको बताना चाहता हूँ कि ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए सपने आपने देखे तो उसे पूरा करने की कीमत जो भी चुकानी पड़े आपको ही चुकाना पड़ेगा। देर से बनो पर ज़रूर कुछ बनो, क्योंकि वक्त के साथ लोग खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं। अभी आप का क्या कर रहे हैं इससे किसी को कोई मतलब नहीं। आप क्या बने, आपके पास कितना जॉब है, कितना सैलरी है, आपके पास क्या है फ्यूचर, वो चीज़ आपसे पूछा जाता है। ज़िंदगी एक है इसलिए सपने अनेक है। अगर आपके बहुत सपने हैं उन सभी सपनों को आप जो है पूरा कर सकते हैं। और जो लोग आपको बोले कि दो नाव पर सवारी नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं है। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो। और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, कभी भी परिस्थिति और समय आपके अनुरूप नहीं होगा। बस खुद पर आपको जो है भरोसा करना है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, सब कुछ मेरे लिए मुमकिन है। जिन पर लोग हंसते हैं वही इतिहास रचते हैं। यदि आप आज आप लोगों आपके ऊपर अगर लोग हंस रहे हैं तो आपको उन लोगों को इग्नोर करना है और अपने काम से हाँ उन लोगों को जवाब देना है। इस दुनिया में कोई किसी का नहीं, सभी अपने स्वार्थ के लिए तुमसे मतलब रखते हैं। स्वार्थ पूरा होने पर छोड़ के चले जाते हैं, इसलिए किसी को इम्पोर्टेंस मत दो। ये सोचो कि तुम बिल्कुल ही अकेले हो और तुम जो है कुछ भी कर सकते हो। आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि cg crpf के 400 पदों पर जो है सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया है, तो आप लोगों को एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन अच्छे से करना है जिससे आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए और आप जो है गवर्नमेंट जॉब आपको मिल सके। और कोई आपको बोले कि तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा तो आपको उन सभी लोगों की बातों को अवॉइड करना है, इग्नोर करना है। वो आपके फ्यूचर जो है नहीं बना सकता, आप अपने फ्यूचर जो है खुद लिख सकते हैं, बना सकते हैं। आप जैसे चाहोगे आपकी ज़िंदगी में वैसे ही होगा।
कोई तुम्हारा फ्यूचर भविष्य नहीं बता सकता और कोई भी चीज़ नामुमकिन इम्पॉसिबल नहीं है। बस आप जो है हार मत मानना। तो cg crpf के 400 पदों पर जो है भर्ती निकलने वाला है। सबसे पहले फिजिकल एग्जाम्स की तैयारी कीजिए, फिर इसमें जो है मैथ्स है और रीजनिंग से क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। मैथ्स में आपका गणित में आपका अनुपात समानुपात है, ज्यामिति है, क्षेत्रमिति, शंकु है। तो मैथ्स की तैयारी करने के लिए आपको जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का आपको जो है वस्तुनिष्ठ अंक गणित लेना है, जिसमें आपके मैथ्स की तैयारी अच्छे से हो पाएगा। इसके साथ ही रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग के लिए आपको जो है अरिहंत का मास्टर रीजनिंग लेना है, जिसमें वर्बल, नॉन वर्बल, एनालिटिकल ये सभी जानकारी आपको जो है दिया रहता है। तो रीजनिंग के लिए जो है आप ये ले सकते हैं। और इसके साथ ही आपको हिंदी के लिए बताना चाहता हूँ, हिंदी में आपका पूरा व्याकरण आता है, जिसमें स्वर, व्यंजन, अक्षर, वर्तनी, संज्ञा, समास, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, पठित गद्यांश ये सभी पूछे जाएंगे। तो हिंदी की तैयारी करने के लिए आपको जो है दिल्ली आई एस एकेडमी का बुक लेना है, जिससे आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशन जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। वही इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपका पूरा ग्रामर आता है। ग्रामर में आपका पूरा noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, question tag, one word, substitution, subordinate, coordinate, finite verb, non finite verb, precis writing, ये सभी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो इन सभी से जो है आप एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। करंट अफेयर्स की बात करें तो छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के लिए सबसे पहले तो आपको विकास परख का मासिक पत्रिका लेना है। इसके साथ ही आपको जो है अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है। तो सीजी करंट अफेयर्स के लिए आपको जो है दोनों से प्रिपरेशन करना है। और इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए आपको प्रतियोगिता दर्पण लेना है, जो आपका मंथली मैगजीन रिलीज होता है। इस तरह से आपके competition exams, government job vacancies exam के प्रिपरेशन अच्छे से हो पाएगा। और छत्तीसगढ़ में जो है बस्तर बटालियन के टोटल 400 पदों पर जो है भर्ती होने वाला है और जल्द इस संबंध में जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो आई होप जितनी भी जानकारी मैंने आप सभी को बताया, सभी जानकारी आप लोगों को पसंद है। अगर जानकारी आप लोगों को पसंद है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आप लोगों को जानकारी जो है सबसे पहले मिल सके। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपना प्यार और अपना जो है सपोर्ट दिखाइए। इसी तरह से मेरे चैनल पर आप सभी को वीडियोस जो है मिलते जाएंगे। तो यही सब जानकारी आप लोगों को मैं बताना चाहता था। तो मिलते हैं अगले वीडियोस में। सो थैंक यू। इसी तरह से अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखना। मिलते हैं अगले वीडियोस में। धन्यवाद आप सभी का।